नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने Youtube channel जिसका नाम है suga classes for agriculture. दोस्तों, आज हम सब लोग पढ़ने वाले हैं एक कॉम्पिटिटिव बुक एक competitive book of agriculture का लेक्चर नंबर पचहत्तरवा, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे soil science की पहली यूनिट। और soil science की पहली यूनिट में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले तो पढ़ेंगे हम soil fertility की soil fertility क्या होती है। उसके बाद हम पढ़ेंगे soil productivity कि soil productivity क्या होती है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इन दोनों के बीच का डिफरेंस कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। फिर इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ह्यूमस क्या होता है, ह्यूमस के बारे में समझेंगे। इसके बाद फिर organic matter और ऑर्गेनिक कार्बन के बारे में भी हम आसानी से समझेंगे कि आसान भाषा में कि organic matter क्या होता है और ऑर्गेनिक कार्बन क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं कि आपका ये जो soil fertility होती है ये होता क्या है, इसको कहते क्या है, मतलब इसकी बेसिक जो, इसका जो बेसिक फंडा है वो क्या होता है। The inherent capacity of the soil to supply plant nutrient in adequate amount in suitable proportion for the growth of plant. बात समझना कि जो सॉइल की फर्टिलिटी है इसकी अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो ये बताता है किसी भी सॉइल की ऐसी कैपेसिटी जिससे वो प्लांट को एक एडिक्वेट अमाउंट में न्यूट्रिशन सप्लाई कर पाए, जिससे प्लांट की एक अच्छी खासी ग्रोथ हो, उसको हम बोलते हैं soil fertility. बात समझना ध्यान से, soil fertility में capacity of the soil to supply plant nutrient, ये इतना फ्रेज जरूर लिखा होगा। जब कभी भी हम बात करेंगे soil fertility की तो इसमें the capacity of soil to supply plant nutrient ये जरूर लिखा होगा। कोई एक ऐसी सॉइल है जिसके अंदर न्यूट्रिएंट सप्लाई करने की कैपेसिटी है, बात समझना, केवल कैपेसिटी की बात हो रही है। जैसे मान लो हमारे पास कैपेसिटी है खाना बनाने की, हम बनाएं या ना बनाएं वो दूसरी चीज़ है। हमारे पास अगर कैपेसिटी है कि हम खाना बना लें तो इसका मतलब ये है कि हमको खाना बनाना आता है। इसी तरीके से अगर किसी सॉइल के अंदर प्रॉपर न्यूट्रिएंट उपलब्ध हैं तो इसका ये मतलब है कि हमारी जो सॉइल है वो फर्टाइल है। ये बात दूसरी है कि वो प्रोडक्टिव है कि नहीं है, वो दूसरी बात है, अभी आगे समझते हैं। तो किसी भी सॉइल की अगर कैपेसिटी होगी कि वो एक प्रॉपर अमाउंट में न्यूट्रिएंट सप्लाई कर पाए प्लांट्स के ग्रोथ के लिए, तो हम कहते हैं कि इस तरीके की जो सॉइल होती है वो फर्टाइल सॉइल होती है। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट टर्म है वो है soil productivity. इसकी डेफिनेशन की अगर हम बात करें कि सॉइल soil प्रोडक्टिविटी की डेफिनेशन क्या होती है, तो इसकी डेफिनेशन होती है the capacity of the soil to produces in a unit area express in kilogram per hectare और रुपीज पर हेक्टेयर। बात समझना, किसी भी सॉइल की कैपेसिटी जिससे वो अपने फील्ड में किसी भी सॉइल की कैपेसिटी जिससे वो प्रोड्यूस प्रोडक्ट कर पाए, समझ पा रहे हो, मतलब कोई चीज उगा पाए, किसमें, इसको मेजर करते हैं किलोग्राम पर हेक्टेयर में। अब ध्यान से समझना, दोनों को एक साथ समझाएंगे तो आसानी से क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लो कि कोई एक ऐसी सॉइल है, एक एग्जांपल देते हैं, इसी एग्जांपल से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लो कि कोई एक ऐसी सॉइल है जिस सॉइल के अंदर फर्टिलाइजर, जिस सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट बहुत अच्छी मात्रा में है, ठीक, तो अगर न्यूट्रिएंट अच्छी मात्रा में होगा तो हम क्या कहेंगे कि हमारी सॉइल फर्टाइल है। अब बात समझना, वो सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके साथ साथ वो सॉइल ऐसी जगह पर है जहां पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, जहां पर हम कोई क्रॉप ग्रो नहीं कर सकते हैं, ठीक। तो हम क्या कहेंगे कि सॉइल के अंदर चूंकि न्यूट्रिएंट ज़्यादा हैं, फर्टिलिटी ज़्यादा है, तो हम कहेंगे कि हमारी जो सॉइल है वो फर्टाइल है। लेकिन चूंकि वो ऐसी जगह पर है जहां पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, जिससे हम वहां पर कोई क्रॉप ग्रो नहीं कर पाते हैं, किसी क्रॉप का अच्छे से प्रोडक्शन हो नहीं पाता है, इसका क्या मतलब है कि वो जो सॉइल है उसकी प्रोडक्टिविटी लो है, ठीक। तो soil फर्टिलिटी और soil प्रोडक्टिविटी आप समझ गए होंगे। एक दूसरे एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लो कि कोई एक टीचर है, ठीक, उसके अंदर बहुत ढेर सारा नॉलेज है, ठीक। तो अगर हम नॉलेज को क्या बोल दें, नॉलेज को बोल दें कि फर्टिलिटी है, तो ऐसा कह सकते हो कि हाँ उसके पास ढेर सारा नॉलेज है, लेकिन वो बच्चों को डिलीवर नहीं कर पा रहा है, मतलब बच्चों को आसानी से समझा नहीं पा रहा है। तो इसका क्या मतलब है कि हमारी जो सॉइल है वो फर्टाइल तो है लेकिन प्रोडक्टिव नहीं है, क्योंकि हमको वहां से कोई प्रोडक्शन मिल नहीं रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा होगा कि अब आप, ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को अब अच्छे से समझ में आया होगा। A fertile soil may or may not be productive, but a productive soil always fertile. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट लिखी है। कोई एक ऐसी सॉइल जो कि फर्टाइल है वो हो सकता है कि प्रोडक्टिव हो और ना भी हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि एक प्रोडक्टिव soil, प्रोडक्टिव soil फर्टाइल नहीं हो। बात समझना, फिर से बोल रहा हूँ, every productive soil is fertile. जितने भी प्रोडक्टिव सॉइल होते हैं सबके सब फर्टाइल होते हैं, लेकिन सभी फर्टाइल सॉइल प्रोडक्टिव हों वो जरूरी नहीं। अगर कोई टीचर आपको आसानी से समझा पा रहा है कोई चीज, तो इसका मतलब ये है कि उसके पास जानकारी जरूर है, तभी वो समझा पा रहा है। दूसरी बात, अगर हो सकता है टीचर के पास ढेर सारी जानकारी हो तो उसके दो चीजें हो सकती हैं, जानकारी उसके पास है तो अच्छे से समझा भी पा रहा होगा, और ये भी हो सकता है कि नहीं भी समझा पा रहा हो। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि all productive soil are fertile, जितना भी प्रोडक्शन देने वाली, अच्छा प्रोडक्शन देने वाली जितनी भी सॉइल होती हैं, सबकी सब सॉइल फर्टाइल होती हैं, लेकिन सभी की सभी फर्टाइल सॉइल जरूरी नहीं कि प्रोडक्टिव हो। जैसा मैंने बताया, जो बहुत गर्म क्षेत्र में जो मिट्टी थी, क्योंकि वो फर्टाइल तो थी लेकिन वहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होने की वजह से प्रोडक्शन नहीं हो पाता था किसी क्रॉप का, तो इस वजह से उस टाइप की जो सॉइल थी वो फर्टाइल तो थी लेकिन प्रोडक्टिव नहीं थी। समझ गए बात। इसके बाद अगर हम डिफरेंस की बात करें तो सॉइल फर्टिलिटी की और सॉइल प्रोडक्टिविटी की, तो it is the ability of the soil to provide all essential plant nutrient in available form in a suitable balance. ये डेफिनेशन सीधे सीधी दी गई है किसी प्लांट की एबिलिटी कि वो प्लांट को, किसी सॉइल की एबिलिटी कि वो प्लांट को प्रॉपरली ग्रो करने के लिए एक राइट प्रपोर्शन में सभी न्यूट्रिएंट दे पाएगा कि नहीं, इसको हम क्या बोलते हैं, soil fertility, उसके अंदर है कि नहीं है सॉइल के अंदर। प्रोडक्टिविटी में जब हम कैपेसिटी की बात करते हैं कि हमारी जो सॉइल के अंदर फर्टिलाइजर हैं, जो न्यूट्रिएंट हैं, क्या वो न्यूट्रिएंट पौधे को मिल पा रहा है कि नहीं। अगर मिल पा रहा है तो हमारी सॉइल प्रोडक्टिव है, नहीं मिल पा रहा है किसी वजह से प्रोडक्शन सही से नहीं हो पा रहा है तो क्या होगा कि हमारी जो सॉइल है वो प्रोडक्टिव नहीं होगी। It is a index of available nutrient to plant. इसमें सॉइल फर्टिलिटी में जब हम बात करते हैं तो इसमें हम केवल और केवल प्लांट के, जब हम soil fertility की बात करते हैं तो इसमें केवल हम न्यूट्रिएंट की बात कर रहे होते हैं। soil fertility में केवल न्यूट्रिएंट की बात हो रही होती है कि हमारी सॉइल में न्यूट्रिएंट है कि नहीं है। वहीं अगर हम बात करें प्रोडक्टिविटी में तो ये क्रॉप की यील्ड को डिनोट करने के लिए प्रोड्यूस किया जाता है। मतलब जिस फील्ड में ज़्यादा प्रोडक्शन होगा वो फील्ड ज़्यादा प्रोडक्टिव होगी, जिसमें कम प्रोडक्शन उसकी प्रोडक्टिविटी कम। अब चूंकि यील्ड के लिए न्यूट्रिएंट भी जरूरी होता है, इस वजह से हम ये भी कह सकते हैं कि जो soil प्रोडक्टिविटी होती है इसमें soil fertility को भी मेजर किया जाता है, लेकिन soil fertility में केवल और केवल न्यूट्रिएंट को ही मेजर करा जाता है।
इसके बाद बात करें influence by the physical, chemical and biological factor of the soil. बात समझना, जब कोई सॉइल फर्टाइल होगी तो इसका ये मतलब होता है कि इसके जो पेरेंट मटेरियल हैं वो जिस केमिकल से बने थे उन केमिकल्स में न्यूट्रिशन काफ़ी अच्छी मात्रा में था, या उसकी सॉइल की जो फिजिकल कंडीशन है वो काफ़ी ठीक ठाक है और उसके अंदर जो बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं वो भी ठीक ठाक हैं, जिससे उसके अंदर प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो डेवलप हो पाए हैं। जबकि अगर हम प्रोडक्टिव सॉइल की बात करें तो depend upon fertility and location. जैसा मैंने बताया इसमें फर्टिलिटी इंक्लूड होती है तो फर्टिलिटी और लोकेशन पर ही डिपेंड करता है। जैसे मैंने बताया कि अगर अभी ज़्यादा टेम्परेचर वाली जगह पर हो जाएगा कोई ज़मीन तो उस ज़मीन पर हम खेती नहीं कर पाएंगे, तो इस वहाँ खेती नहीं कर पाएंगे तो कितनी भी प्रोडक्टिव फर्टाइल सॉइल हो, प्रोडक्टिव प्रोडक्टिविटी मिलनी नहीं है तो सॉइल बेकार है। All fertile soil are not productive, all productive soil are fertile. यही बात बोल रहा है कि जितने भी फर्टाइल सॉइल हैं जरूरी नहीं कि वो प्रोडक्टिव हों, लेकिन सभी प्रोडक्टिव सॉइल फर्टाइल जरूर होती हैं। इसके बाद it is an inherent property of soil. Soil की ये सॉइल की एक इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है। कहने का मतलब ये है कि ये प्रॉपर्टी जो होती है ये सॉइल के अंदर इसके पेरेंट मटेरियल से आती है जिनसे यह सॉइल बनी होती है, चाहे वो मिनरल मैटर हो, चाहे रॉक्स हो, चाहे उसके साथ साथ organic matter हो या ह्यूमस हो, जिनसे वो बनी होती है, ये सब इसमें इंक्लूड होते हैं। ये बिल्कुल इनहेरेंट प्रॉपर्टी होती है। प्रोडक्टिविटी क्या होती है? ये इनहेरेंट नहीं होती है। जैसे अगर हम खेत के अंदर जुताई कर देंगे, जुताई करके बढ़िया प्रॉपर टिलेज करने के बाद अगर इसमें सीड की सोइंग करेंगे तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। लेकिन अगर बिना जुताई के हम अगर बुआई कर दें, बिना प्रॉपर टिलेज ऑपरेशन की बुआई कर दें, तो क्या हमारा प्रोडक्शन सही से होगा? नहीं होगा। तो प्रोडक्शन नहीं हो रहा है तो इसका क्या मतलब है कि हमारी सॉइल जो है फर्टाइल है कि नहीं है? कोई जरूरी नहीं हो सकता फर्टाइल हो, लेकिन अब सॉइल तो फर्टाइल थी लेकिन हमने प्रॉपर टिलेज ऑपरेशन नहीं करा, तो इनहेरेंट प्रॉपर्टी बहुत बेसिक नहीं होता है प्रोडक्टिविटी के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें अगला जो पॉइंट है वो है humus. Humus is a complex and rather resistant mixture of brown और dark brown amorphous and colloidal substance modified from the original tissue or synthesized by the various soil organisms. बात समझना, जब कोई भी प्लांट, जब कोई भी organic matter डिकम्पोज होता है तो डिकम्पोज होने के बाद वो एक वेदर रेजिस्टेंट ब्राउन मिक्सचर बनाता है, डार्क ब्राउन कलर का इस तरीके का मिक्सचर बनाता है, जो कि किससे बना होता है, किसी organic matter के डिकम्पोजिशन से बना होता है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं ह्यूमस। जैसे कोई प्लांट होता है, जब वो सड़ता है तो ह्यूमस के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, या जो हम फार्म यार्ड मैन्योर या और भी अलग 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 तरीके के जो ऑर्गेनिक चीज़ें प्लांट्स सॉइल में डालते हैं, ये सभी एक तरीके का बाद में कन्वर्ट होकर जब ये एक resistant mixture brown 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 mixture बनाती हैं, कोलाइडल सब्सटेंस बनाती हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, ह्यूमस बोलते हैं। Humus content 40 to 45% lignin and 30 to 33% protein. हमारा जो ह्यूमस होता है इसके अंदर 40 से 45% लिग्निन पाया जाता है और 30 से 33% के आसपास इसके अंदर प्रोटीन पाया जाता है। Hence humus is also called lignoprotein complex, क्योंकि ह्यूमस जो होता है इसके अंदर मेजोर, मेजोरिटी में दो ही कंपोनेंट पाए जाते हैं, एक तो होता है लिग्निन कंपोनेंट और दूसरा होता है प्रोटीन। इसी वजह से इसका जो ह्यूमस का जो दूसरा नाम है वो लिग्नोप्रोटीन कॉम्प्लेक्स भी इसको कहा जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें कि सी एन रेशियो कितना कितना होता है किस किस चीज में, सी एन बोले तो C for carbon, N for nitrogen. किसी भी चीज में, चाहे वो ह्यूमस हो, चाहे नॉर्मल सॉइल हो, चाहे लेग्यूम हो, फार्म यार्ड मैन्योर हो, या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, या एक क्रॉप के स्ट्रॉ हो, सब में कार्बन और नाइट्रोजन अलग अलग रेशियो में पाया जाता है। किसमें कितने रेशियो में पाया जाता है ये आपको इस टेबल में देखने को मिलेगा। जैसे ह्यूमस के अंदर अगर हम कार्बन नाइट्रोजन के रेशियो की बात करें तो वो टेन इज टू वन होती है, यानी कि दस अनुपात में क्या होगा, कार्बन होगा और एक अनुपात में नाइट्रोजन होगा। किसी मिट्टी में अगर 10 ग्राम कार्बन है तो एक ग्राम उसमें नाइट्रोजन भी होगा। किसकी बात कर रहे हैं, सॉरी, किसी ह्यूमस में, किसी अगर ह्यूमस में 10 ग्राम कार्बन है तो एक ग्राम उसके अंदर नाइट्रोजन भी होगा। नॉर्मल सॉइल में बारह इस टू एक होता है, twelve is to one. Legume जो क्रॉप्स होती हैं इसमें जो सी एन रेशियो होता है वो होता है twenty to thirty S to one, यानी कि 20 से 30 कार्बन होता है और एक उसमें नाइट्रोजन होता है। जबकि हम फार्म यार्ड मैन्योर की बात करें तो इसमें 20 टू 30 इसमें भी लगभग उतना ही होता है, जितना लेग्यूम में होता है उतना फार्म यार्ड मैन्योर में भी होता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म में four to five is to one, यानी कि चार से पाँच कार्बन होता है और एक नाइट्रोजन होता है। इसके बाद सी एन रेशियो आप जो क्रॉप स्ट्रॉ होती है, जैसे मान लो गेहूं हमने काट लिया, कंबाइन जब हार्वेस्टर से हम गेहूं की कटाई या धान की कटाई करते हैं, जो खेत में पड़ा रह जाता है जिसको हम पुआल बोलते हैं, जो पंजाब में जलाते हैं तो दिल्ली में जो धुआं फैल जाता है उसी को क्रॉप स्ट्रॉ हम कह सकते हैं।
इसमें सी एन रेशियो कितना होता है? होता है इसके अंदर हंड्रेड इज टू वन। अब बात समझना, इतना ढेर सारा जो दिया गया है सबको याद करने की जरूरत नहीं है। एक याद कर लो ह्यूमस को, उसके साथ साथ ये नॉर्मल जो सॉइल है इसको लर्न कर लो, और इसके साथ साथ आप याद कर सकते हैं ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म में कितना सी एन रेशियो होता है, क्योंकि यही तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार एफ ओ वाले एग्जाम में ये पूछा भी गया है। इसके बाद अगर हम बात करें organic matter और ऑर्गेनिक कार्बन की, organic matter क्या होता है और ऑर्गेनिक कार्बन क्या होता है। Humus and organic matter content nitrogen about 5 to 5.5%, while in humus and organic matter carbon range from 5 to 50 to 58% and give a CN ratio to nine is to, to nine to twelve is to one. बात समझना क्या कह रहा है, ह्यूमस और organic matter के अंदर जो नाइट्रोजन होता है वो 5 से 5.5% के आसपास पाया जाता है। कोई ह्यूमस हो या कोई organic matter हो, इनके अंदर जो नाइट्रोजन होता है वो 5 से 5.5 के बीच में पाया जाता है, 5 से 5.5% के बीच में पाया जाता है। जबकि ह्यूमस और organic matter के अंदर जो कार्बन होता है वो कितना पाया जाता है, 10 से 58% तक पाया जाता है। अब अगर इसका आप रेशियो निकालेंगे तो आप सीधे सीधे समझ पाएंगे कि 50 रेशियो 5, अगर इसको आप काटेंगे तो क्या मिलेगा, ten is to ten is to one मिलेगा, ठीक, टेन इज टू वन, यही तो हम पढ़ाए थे, दस अनुपात एक, वही तो लिखा है ये, नौ अनुपात नौ से बारह अनुपात एक। इसके बाद अगर हम बात करें year after year the quantity of organic matter in the soil decline. धीरे धीरे जैसे जैसे हम किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में ईयर आफ्टर ईयर कल्टीवेशन करते रहते हैं, उसको रेस्ट नहीं देते हैं सॉइल को, किसी फील्ड को, तो इससे जो सॉइल के अंदर organic matter है इसकी क्वांटिटी धीरे धीरे घटने लगती है। मतलब कि सॉइल के अंदर जो जैव पदार्थ हैं इनकी मात्रा धीरे धीरे घटती रहती है। इसी वजह से कहा जाता है कि कभी-कभी खेत को रेस्ट देना चाहिए, मतलब उसमें कोई भी क्रॉप नहीं ग्रो करनी चाहिए और हमको क्रॉप को बदल बदल कर ग्रो करना चाहिए। जैसे लेगुमिनस क्रॉप ग्रो करो, फिर उसके बाद आप ग्रेमिनी क्रॉप ग्रो करो, यानी कि अनाज वाली फसलें, फिर दलहनी फसलें, बदल बदल के अगर हम फसलों को ग्रो करेंगे तो इससे जो सॉइल की फर्टिलिटी है वो बराबर बनी रहेगी। Organic matter is the key of production and maintain soil health. Soil की हेल्थ को अगर प्रॉपरली हमको बनाए रखना है तो उसके लिए हमको टाइम टू टाइम खेत में अपने organic matter अप्लाई करना पड़ेगा, चाहे वो ग्रीन मैन्योर के रूप में दें, चाहे वर्मी कंपोस्ट के रूप में दें, चाहे फार्म यार्ड मैन्योर के रूप में दें, या चाहे किसी और मेथड से दें। लेकिन if you want to maintain the soil for soil fertility for a long time, we should we must apply organic matter and time to time. ठीक, इसके बाद अगर हम बात करें, organic matter is found higher in grass land than forest areas. बात समझना, जो organic matter होता है ये आपका ग्रास लैंड एरिया में ज़्यादा पाया जाता है, यानी कि जो घास के मैदान है वहाँ पर organic matter ज़्यादा पाया जाता है, फॉरेस्ट एरिया में organic matter काफ़ी कम पाया जाता है। अब बात समझना, method of organic matter is calculated by multiplying the organic carbon value by a conservation factor of 1.724, एक दशमलव सात दो चार। बात समझना, एक होता है बेमलिन फैक्टर, जो बेमलिन फैक्टर एक होता है जिसकी वैल्यू होती है एक दशमलव सात दो चार। जरूर याद कर लेना, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि बेमलिन फैक्टर की वैल्यू कितनी होती है, तो 1.724 इसकी वैल्यू होती है। इसको क्या करते हैं, अगर कोई हमको organic carbon दे दिया जाए और पूछा जाए कि इतना organic carbon आपको मिला है, इसमें आप बताइए कि organic matter कितना होगा, बात समझना। तो हम क्या करेंगे, जैसे मान लो हमको कितना दे दिया जाए, एक हजार किलोग्राम क्या दे दिया जाए, organic carbon दे दिया जाए, ठीक, एक हजार किलोग्राम organic carbon दे दिया जाए, तो अगर हम उसकी वैल्यू यहाँ पर रखेंगे वन थाउजेंड, उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिलेगा, वन सेवन टू फोर, एक हजार सात सौ चौबीस किलोग्राम हमको क्या मिल जाएगा, organic matter. तो ये क्या निकलेगा, organic matter, अगर आपका एक हजार organic carbon होगा तो वन पॉइंट सेवन टू फोर क्या होता है, बेमलिंग फैक्टर होता है, जिसको यूज किया जाता है अपना organic carbon को organic matter में कन्वर्ट करने के लिए। The status of nitrogen in general soil is zero point zero three to zero point zero five percent, that means the percentage of, बात समझना, जो नाइट्रोजन होता है किसी भी सॉइल के अंदर जो नाइट्रोजन पाया जाता है वो नॉर्मली कितना पाया जाता है, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। कहने का मतलब ये है कि ये काफ़ी कम मात्रा में पाया जाता है। काफ़ी कम मात्रा में कितना, मतलब कि दस हजार किलोग्राम में केवल और केवल एक किलोग्राम नाइट्रोजन पाया जाएगा। ध्यान से समझना, दस हजार किलोग्राम में केवल और केवल एक किलोग्राम नाइट्रोजन पाया जाता है।
और सॉरी दस हज़ार किलोग्राम में तीन से पाँच किलोग्राम नाइट्रोजन पाया जाता है। फिर से समझना, दस हज़ार किलोग्राम सॉइल के अंदर, फिर से दस हज़ार किलोग्राम सॉइल के अंदर केवल और केवल तीन से पाँच किलोग्राम के आसपास ही नाइट्रोजन पाया जाता है। वो भी जो सॉइल की अपर सरफेस है वहाँ पर, निचले वाले सरफेस की बात यहाँ नहीं हो रही क्योंकि वहाँ पर नाइट्रोजन और कम होता है। इसके बाद अगर हम बात करें सॉइल बफरिंग, बफरिंग कैपेसिटी का मतलब होता है किसी भी सॉइल का पीएच चेंज करने के लिए जितना रेजिस्टेंट होता है वही उसकी बफरिंग कैपेसिटी होती है। फिर से समझना, किसी भी सॉइल के पीएच को चेंज करने के लिए हमको जितना ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा उतना ही उस सॉइल की बफरिंग कैपेसिटी होगी। जैसे मान लो कोई एक ऐसी सॉइल है जिसके पीएच को हम बहुत इजीली चेंज कर सकते हैं, तो हम क्या कहेंगे कि इस सॉइल की जो बफरिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी कम है। और कोई एक ऐसी सॉइल है जिसके पीएच को चेंज करने के लिए हमको ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा, तो हम क्या कहेंगे कि इस सॉइल की जो बफरिंग कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा है। बफरिंग कैपेसिटी का मतलब होता है means resistant to change in soil pH, मतलब सॉइल की पीएच को चेंज करने के लिए जो रेजिस्टेंट सॉइल लगाती है उसी को हम सॉइल बफरिंग बोलते हैं। It regulate availability of nutrient to plants, मतलब जो आपका सॉइल बफरिंग होती है ये रेगुलेट करती है कि प्लांट में कितना न्यूट्रिएंट जाए, ठीक, कम न्यूट्रिएंट मिले प्लांट को या ज़्यादा मिले, ये किस पर डिपेंड करता है, सॉइल की बफरिंग कैपेसिटी पर डिपेंड करता है। इसके बाद अगर हम बात करें sequence of availability and absorption of nutrient, बात समझना, कोई भी न्यूट्रिएंट प्लांट में कितनी मात्रा में अवेलेबल हो रहा है, प्लांट कितनी मात्रा में कौन सा न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करते हैं, अगर हम उसकी बात करें तो प्लांट सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है नाइट्रोजन। रूट से एब्जॉर्ब करने की बात हो रही, रूट से सबसे ज़्यादा क्या एब्जॉर्ब करता है, नाइट्रोजन। उसके बाद फिर क्या एब्जॉर्ब करते हैं, पोटेशियम, और उसके बाद फिर क्या एब्जॉर्ब करता है, फास्फोरस। तो N P and sorry N K P क्या लिखा है, N for nitrogen, K for potassium and P. सबसे ज्यादा जो न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करा जाता है प्लांट के द्वारा वो है नाइट्रोजन, उसके बाद फिर क्या एब्जॉर्ब करा जाता है वो है पोटेशियम, और फिर उसके बाद फास्फोरस। इसके बाद फिर और जितने भी ढेर सारे न्यूट्रिएंट है, न्यूट्रिएंट, सेकेंडरी न्यूट्रिएंट और माइक्रो न्यूट्रिएंट, ये सब भी एब्जॉर्ब करे जाते हैं, लेकिन काफी कम कम मात्रा में। सबसे ज्यादा इन्हीं तीनों को एब्जॉर्ब किया जाता है और इन तीनों में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन प्लांट एब्जॉर्ब करते हैं, आसानी से एब्जॉर्ब हो पाता है। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, टॉपिक जो पढ़ाया वो समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।